हेलो व्यूअर्स, आज मैं आपके लिए romance is a bonus book की एपिसोड नंबर टू की स्टोरी एक्सप्लेनेशन लेकर आई हूँ। अगर आपने इस सीरीज़ की पिछली वीडियो नहीं देखी तो आई सजेस्ट आप ज़रूर देख लें। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और comment सेक्शन में मिल जाएगा। तो गाइस, एपिसोड नंबर टू इस तरह स्टार्ट होती है कि जब यूनहू डैनी को अचानक से अपने सामने इंटरव्यू के लिए देखता है तो वो हैरान रह जाता है। वहाँ ज्यूरी डैनी से क्वेश्चंस करती रहती है, जबकि यूनहू खामोशी से बैठा रहता है। वहाँ डैनी के निकलते ही यूनहू भी कोई बहाना करके बाहर निकल आता है। फिर वो डैनी से कोई बात करने को कहता है और उसे अपने साथ गाड़ी में लेकर कहीं चला जाता है और वो साथ ही साथ उस पर गुस्सा भी करता है कि तुम इतनी छोटी सी जॉब के लिए क्यों अप्लाई कर रही हो। यूनहो को अभी तक यकीन ही नहीं आ रहा था कि डैनी की डाइवोर्स हो गई है। रास्ते में वो डोंगमिन को कॉल भी मिलाता है, लेकिन उसने नंबर चेंज कर लिया था। फिर वो गाड़ी उसके घर के बाहर लेकर आता है, लेकिन वो देखता है कि उसका घर तो डिमोलिश हुआ पड़ा है। फिर वो उस पर और भी गुस्सा करता है। फिर बाद में एक कैफ़े में बिठाकर आराम से उससे सारी बात करता है। वहाँ पर वो गुस्से में डोंगमिन को बुरा भला भी कहता है। यहाँ पर यूनहो को याद आता है कि डैनी ने एक दफ़ा डोंगमिन से उसका इंट्रोडक्शन कराया था कि ये मेरे भाइयों जैसा फ्रेंड है। उस दिन यूनहो का दिल ही टूट गया था और उसे डोंगमिन पहले ही दिन से बहुत बुरा लगा था। यहाँ पर वो उन दोनों को देखकर सोचता है कि अगर ये लव है तो मैं कभी भी लव करने की गलती नहीं करूँगा। फिर हमें प्रेजेंट में दिखाते हैं कि यहाँ पर डैनी उसे बताती है कि डोंगमिन अब एक और लेडी के साथ अब्रॉड चला गया है, उसने चीट किया है। मुझे ही अपना और अपनी बेटी का ख्याल खुद रखना है और ये भी कि कैरियर ब्रेक के बाद अब उसको कोई भी अच्छी जॉब नहीं मिल रही है। यूनहू ये सब सुनकर बहुत अफसुर्दा हो जाता है कि किस तरह डैनी छोटी सी जॉब हासिल करने के लिए इतना स्ट्रगल कर रही है। इतने में वहाँ पर यूनहू को एक रिपोर्टर की कॉल आती है जिसके साथ उसका इंटरव्यू फिक्स था। इतने में डैनी वहाँ से चली जाती है। यूनहू अपने इंटरव्यू के लिए फ़ोटो शूट करा रहा होता है, जबकि उधर डैनी किसी शॉप पे स्वीपर का काम कर रही होती है। इंटरव्यू के दौरान उससे एक क्वेश्चन होता है तो वो पास्ट में ही खो जाता है। पास्ट में दिखाते हैं कि किस तरह से जब वो हाई स्कूल में था तो एक कंपनी का पब्लिशर उसकी बुक से इम्प्रेस होकर उसे यंग एडिटर की जॉब ऑफ़र करने के लिए आया था और उसकी बहुत मिन्नत समाजत करके, बहुत बहला के उसे अपने साथ काम करने के लिए मना ही लेता है। फिर इंटरव्यू के दौरान एक क्वेश्चन उसे पसंद नहीं आता तो वो एक कॉल का बहाना करके इंटरव्यू को रैप अप कर देता है और बाहर चला जाता है। वहाँ जाकर उसे डैनी का एक मैसेज मिलता है कि मुझे फिर से अपनी हाउस कीपर की जॉब दे दो। यून हू के ऑफिस का एनवायरनमेंट फिर दिखाते हैं कि वो काफ़ी फ्रेंडली होता है और ऑनर समेत सारे लोग आपस में हंसी मजाक में लगे रहते हैं। उधर दिखाते हैं कि इस नई रिक्रूटमेंट की लिस्ट फाइनल हो गई है। यून हू जाकर वो लिस्ट चेक करता है जिसमें डैनी भी सिलेक्ट हो गई थी, क्योंकि इंटरव्यू से पहले जो टेस्ट हुआ था उसमें डैनी के क्रिएटिव आंसर्स बॉस को बहुत पसंद आए थे और उनको लगता था कि ये बहुत हार्ड वर्किंग वर्कर साबित होगी। उस कंपनी का बॉस बहुत ही वियर्ड इंसान होता है। वो उस कंपनी में सिलेक्ट होने वाले तमाम एम्प्लॉयज़ को ख़ुद कॉल करके ये गुड न्यूज़ देना चाहता था। वो डैनी को भी कॉल करता है। डैनी उस जॉब का सुनकर बहुत खुश होती है, उसे बहुत थैंक्स बोलती है और सेलिब्रेट करने लगती है। शाम को जब यून हू घर वापस लौटता है तो दरवाजे की आवाज़ सुनकर डैनी फ़ौरन से ऊपर वाले स्टोर रूम की तरफ भाग जाती है ताकि यून हू को पता ना चले कि वो चोरी छुपे उसी के घर में अभी तक रह रही है। और डैनी उसके घर में ऊपर बैठी उसे मैसेज करती है कि उसे जॉब मिल गई है। तो आगे से वो उसे रिप्लाई करता है कि ऑफिस में हम बिल्कुल स्ट्रेंजर्स बनकर रहेंगे, कभी भी ऑफिस में मुझसे कोई हेल्प ना मांगना और मेरे घर के लिए भी एक नई हाउस कीपर ढूंढ लो, तुम्हें मैं नहीं रख सकता। फिर सुबह सुबह यून हू अभी शावर में ही होता है कि डैनी चोरी चोरी जॉब के लिए निकलने लगती है और उसका बनाया हुआ ब्रेकफास्ट भी आधा खा जाती है। वो इतनी खुश होती है कि सारे रास्ते में डांस करती जाती है। वहाँ पर पीछे से मिस्टर स्ट्रेंजर भी उसे देख लेता है। जब यून हू ब्रेकफास्ट करने आता है तो वो हैरान होता है कि ये कौन सा भूत है जो उसका आधा ब्रेकफास्ट खा गया है। वहाँ पर ऑफिस में नए आने वाले जूनियर्स लिफ्ट में इकट्ठे खड़े होते हैं तो वहाँ पर वो बॉस को भी नया साथी समझकर उससे हंसी मजाक करने लगते हैं। बाद में वहाँ अंदर जाकर उन्हें पता चलता है कि वो तो उनकी सीनियर थी, लेकिन सीनियर का पता चलने से पहले ही एक लड़का उसे चुड़ैल और आइस क्वीन जैसे निक नेम से बुलाता रहता है और वो उसी के सामने ही बैठी होती है। यून हो भी एक जूनियर के साथ खड़ा बाहर से न्यू कमर्स को देख रहा होता है। उसकी जूनियर डैनी के बारे में कमेंट्स देती है कि ये लड़की काफ़ी आउटडेटेड लगती है, तो यून हो को ये बहुत बुरा लगता है और वो किसी और काम के बहाने बनाकर उस लड़की को खूब डांटता है।
उसके बाद न्यू कमर्स को सारे ऑफिस का विज़िट कराते हैं और बॉस भी न्यू कमर्स को बहुत ही एंथुसियास्टिक वेलकम करता है। न्यू कमर्स को तो यून हू को देखने का शौक़ था और वो उसकी पर्सनैलिटी को देखकर बहुत इम्प्रेस होते हैं, हम सब की तरह। वापसी पर घर जाते हुए यून हू डैनी को अपने घर के रास्ते पर देखता है तो रुक जाता है और उसे कहता है कि तुम अब भी मेरी मेड का काम करने चाहती हो क्या? आगे से डैनी झूठ बोल देती है कि मैं करीब ही किसी और एरिया में रहती हूँ। तो यून हू ज़बरदस्ती उसे लिफ्ट देने लगता है, लेकिन डैनी उसे अपना कार्ड देखकर वहाँ से भाग जाती है। लेकिन यून हू घूम फिर कर दोबारा से उसके सामने आ जाता है और ज़बरदस्ती उसे अपने साथ शॉपिंग पर ले जाता है, उसकी जॉब की खुशी में एज अ गिफ्ट। दरअसल यून हू उसके ऑफिस के अकॉर्डिंग उसे एक क्लासी लुक देना चाहता था ताकि आइंदा कोई भी उसे आउटडेटेड ना कहे। यहाँ पर हमें एक और भी इंटरेस्टिंग बात पता चलती है कि वो स्टोर कीपर पहले यूनहू की एक्स गर्लफ्रेंड भी रह चुकी है और उस लड़की ने एक और लड़की की खातिर यूनहू को चीट भी किया है। फिर वो उसकी हेयर स्टाइलिंग के लिए उसे सैलून भी लेकर जाता है। यूनहू बड़े मज़े से वहाँ स्टडी करता रहता है और बहुत ही प्यारा लगता है। उधर से वापसी पर डैनी उसे कहकर एक जगह उतर जाती है और आगे उसे अपने घर तक नहीं लाती, क्योंकि उसका तो कोई घर था ही नहीं, बल्कि उसने घूम फिर कर यूनहू के घर में ही चोरी छुपे जाना था। उधर घर आकर यूनहू डैनी को याद करता है और उसका दिया हुआ जॉब के लिए टेस्ट पढ़ पढ़ कर उसे मिस करता रहता है। फिर यूनहू याद करता है कि जब वो छोटा सा था तो उसे बुक्स में नहीं बल्कि फुटबॉल में इंटरेस्ट था। एक दफ़ा एक फ़ुटबॉल के पीछे पीछे वो एक गाड़ी से टकराने लगा था कि डैनी ने आकर उसकी जान बचाई थी। वो उसकी सीनियर थी और वो ख़ुद ज़ख्मी हो गई थी। यही थी उसकी और डैनी की पहली मुलाकात। उसी दिन से वो उसके लिए बहुत ही स्पेशल जगह रखती थी। डैनी को बुक्स पढ़ने का बहुत शौक़ था और यून हू उसकी हेल्प करता था। लाइब्रेरी से बुक्स लेकर आता था और उसे भी उसके साथ साथ यहीं पर ही बुक्स पढ़ने की आदत पड़ गई थी। डैनी उससे एज में बड़ी थी, लेकिन उसकी अच्छी फ्रेंड थी। वो बचपन से एक दूसरे को जानते थे। इन्हीं ख्यालों में खोए खोए यूनहू को कोई आवाज़ आती है, क्योंकि डैनी भी चोरी छुपे उसके घर में एंटर हो गई थी। वो अपने रूम से बाहर आकर हर तरफ घूम फिर कर हर तरफ से गर्दन निकाल के इधर उधर जाके सब चेकिंग करता है, लेकिन डैनी उसे डॉज देकर ऊपर स्टोर रूम में चली जाती है।
यूनहू सब चेकिंग करने के बाद वापस अंदर चला जाता है। थोड़ी देर बाद उसे बर्तन गिरने की आवाज़ आती है तो वो किचन में आकर लाइट्स ऑन करके फिर से चेकिंग करता है। डैनी एक जगह छुप कर खाना खा रही थी। यहाँ पर थोड़ी देर बाद यूनहू दोबारा आकर देखता है तो डैनी की चोरी को पकड़ लेता है। डैनी बहुत शर्मिंदा होती है और यहीं पर ही ड्रामे की एपिसोड नंबर टू ख़त्म हो जाती है।